हमारे घर में एक नन्ना महमान आता है तो हमें उसको लेके बहुत सारे सवाल हमारे मन में उठते हैं कि हम शिशू की देखवाल कैसे करें? हम हमारे बच्चे को नहिलाना कब शुरू कर सकते हैं? हम हमारे बच्चे की मसाज कैसे करें? हम कौन से baby care product यूज करें बच्चे को भीट कितने time के gap में करें कैसे हम sure करें कि बच्चे का tummy full हुआ है या नहीं हुआ है इसके अलाबा हम बच्चे को किस तरह से रखें बच्चे की nappy up change करें क्या हम बच्चे को diaper पहना सकते हैं और अगर diaper पहना सकते हैं तो हमें कितनी देर के gap में बच्चे को diaper change करना चाहिए इस तरह के बहुत सारे सवालों के जवाब मैं इस वीडियो में लेकर आई हूँ जिसमें मैं आपको डिटेल में बताऊंगी कि आप नबजा शिशो की देखबाल कैसे करें तो फ्रेंड्स वीडियो बहुत informative होने वाला है अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो इस तरह की बहुत सारी baby care tips के लिए आप मेरा चैनल subscribe कर ले मैं यहाँ baby's related बहुत सारे वीडियो लेके आती रहती हूँ तो चलिए फ्रेंड्स अब हम शुरू करते हैं तो फ्रेंड्स सबसे पहली चीज आपको बच्चे को time to time feed कराना चाहिए यानि कि आपको यह sure कर लेना चाहिए कि क्या आपके बच्चे का tummy full हुआ है या नहीं तो फ्रेंड्स इसके लिए जब आप बिलकुल newly mother होती हैं तो आपके जल्दी से breast feed आता नहीं है sorry breast milk supply थोड़ी कम होती है तो आप बच्चे को जैसे जैसे feed कराएंगी आपकी breast milk supply आटमेटिक ही सही होने लग जाती है तो इसके लिए जब आप बिलकुल ही newborn baby की मा बनी है तो आप बच्चे को बार बार feed कराएं और अगर आपका बच्चा बार बार रो नहीं रहा है या फिर वो हर दो तीन घंटे के gap में या एक डेड़ या आदा घंटे के gap में पी कर रहा है तो आप sure हो सकती है कि आपके बच्चे का पेट पूरी तरह से भर रहा है यानि कि आपकी brush mill supply बच्चे के according सही आ रही है इसके अलावा friends आपको दूसरी चीज जो इसमें ध्यान रखने वाली है वो ये है कि आप बच्चे को अगर नैपी पेनाती है तो आप नैपी बच्चे की जैसे ही बच्चा पी कर ले तो आपको बच्चे की नैपी चेंज करनी है यानि कि आपको बार-बार चेक करते रहना है कि आपके बच्चे की नैपी कहीं गीली तो नहीं हो गई है और friends एक और doubt जो parents के मन में रहता है क्या हम हमारे newborn baby को diaper पहना सकते हैं तो जी हाँ आप अपने बच्चे को diaper पहना सकते हैं कोई भी अच्छे brand का आप newborn baby का diaper ले सकती है इसके अलावा friends मैं बात करूँ बच्चे की diaper रहिशिस की तो आप यह ध्यान रखे कि बच्चा ज़्यादा देर तक diaper में सेम diaper में नहीं रहना चाहिए अगर आपका बच्चा बिल्कुर newborn है या बड़ा है तब भी आपको हर 3-4 गंटे के gap में बच्चे का diaper चेंज करना चाहिए friends कई doctors तो यह भी बोलते कि हर 3 या 2 गंटे के gap में ही आपको diaper चेंज कर देना चाहिए और जब आप बच्चे का diaper चेंज करती है तो जो नैपी वाला एरिया है उसको अच्छे से clean करके और उस पे आपको या तो diaper rash cream या फिर नारेल का तेल लगाना चाहिए जिससे कि बच्चे को diaper rash होने का खत्रा नहीं रहता है इसके अलावा friends आपको कुछ एक चीज़े करने की आविशक्ता होती है तो friends डॉक्टर के कहे अनुसार आपको बच्चे की गर्बनाल पे ज़्यादा घी तेल या फिर पाउडर इस तरह की चीज़े अपलाई नहीं करने जाए है क्योंकि हमारे पुराने जमाने की जो हमारी दादी नानिया होती है है वो बोलती है कि हमें बच्चे की जो गर्बनाल है उसमें गरम तेल लगाना चाहिए गरम घी लगाना चाहिए या पाउडर लगाना चाहिए इससी की बच्चे की गर्बनाल बहुत जल्दी सही हो जाती है लेकिन friends । डॉक्टर इसके लिए बिल्को ना बोलते हैं आपको बच्ची की गर्बनाल को किसी भी तरह का तेल या घी अपलाई नहीं करना चाहिए वो अपने आप सूके ज़ड़ जाती है अब बात करो मैं फ्रेंट्स बच्चों के साफ सफाई की तो फ्रेंट्स बच्चों के कुछ एक एरिया होते हैं जो न जादा ध्यान रखना चाहिए नई तो ये एरिया एक तरह से सेंसिटिब हो जाते हैं तो आप बच्चे को जब भी नहलाएं या इस पॉंच दे तो आप ध्यान रखें इन एरिया को अच्छे से क्लीन करें और इन पे आप कोई भी बेबी केर प्रॉड़क्ट या ओयल यू और अगर आप अच्छे ब्रांट्स के बेबी केर प्रॉड़क्ट यूज नहीं कर रही है न्यू बेबी के लिए तो आप उसके लिए नारेल का तेल यूज कर सकती हैं और अगर हाँ सर्दियों के दिन है तो आप सरसों का तेल भी एपलाई कर सकती हैं और फ्रेंट्स आपको इसमें ध्यान रखने योग हैं वो ये हैं कि आपके बच्चे का जब बॉन होता है बच्चा तो उसके नेल्स कई बच्चों के काफी लंबे नेल्स आते हैं उनको आपको एकदम से न्यूबॉन के होते ही नेल्स कट नहीं करने चाहिए आपको 8-10 दिन बाद या 15 दिन इसके अलाबा फ्रेंड्स कुछ एक चीज़े और आपको याद रखनी हैं वो ये हैं कि बेबी को 16-18 गंटे की नियूबॉन बेबी के लिए नींद की आवशकता होती है तो आप ये ध्यान रखें कि आपका बच्चा प्रावपर सो रहा है या नहीं बच्चों को ऐसा environment प् बहुत जादा ध्यान रखनी है इसके अलाबा फ्रेंड्स जो सबसे लास्ट में आता है वो है बच्चे को नहलाना नहलाने के लिए भी आपके मन में बहुत सारे confusions होते हैं तो फ्रेंड्स ऐस पर डॉक्टर्स रिक्मेंडेशन आपको बच्चा जब बॉन होता है उसके 48 हार्स तक कम से कम आपको बच्चे को नहीं नहलाना चाहिए क्योंकि जैसा कि बच्चा डॉक्टर आपको बच्चे को नहला के देते हैं इसके बाद आपको बच्चे को एकदम से 24 हार्स के अंदर ही दुबारा से नहीं नहलाना चाहिए क्योंकि जब बच्चा बॉन होता है तो उसके उपर एक layer आती है जो कि baby bump से ही उसके अंदर वो layer होती है उसके उपर जो कि बच्चे को बाहर के environment में किसी भी तरह के bacteria या virus infection से safe रखती है और अगर आप उसको नहला देते हैं newborn baby को तो वो layer है जो पूरी तरह से खतम हो जाती है और इससे बच्चे को infection का खत्रा भी रह सकता है इसलिए अगर आपका बच्चा भी एक या दो दिन का है तो आप उसको दो दिन तो कम से कम नहलाएं उसके बाद friends आप उसको sponge दे सकती है जब तक की बच्चे की गर्म नाल ठीक ना हो जब तक बच्चे की गर्म नाल ठीक ना हो आप उसको sponge दे और जैसे ही बच्चे की गर्म नाल सूक के जड़ जाए उसके बाद आप बच्चे को daily निला सकती है गर्मियों के दिन है तो आप दो बार निला सकती है सर्दियों के दिन है तो आप दो दिन में एक बार निला सकती है और एक दिन इस पॉंच दे सकती है और फ्रेंट्स सेम आपको मसाज करना है जैसे ही आपके बेबी की गर्मनाल सूख के ज़ड जाए उसके बाद आप baby को अगर गर्मियों के दिन है तो दिन में दो बार massage दे सकती है सर्धियों के दिन है तो आप दिन में एक बार भी massage दे सकती है आपको massage के लिए कौन सा oil apply करना है इसके लिए मैंने already एक separate video किया हुआ है वो आप iB button पे देख सकती है तो friends आयोप आपके सारे doubts के लिएर हो गए होंगे और अगर आपके सारे doubts के लिएर हो गए हैं और आपको वीडियो informative लगी हो तो please मेरे channel को subscribe कर दीजेगा वीडियो को like कीजेगा friends and family में share कीजेगा मिलती हो बहुत चल्दी सितर एक नई बेबी केर वीडियो के साथ till then bye bye